आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ राजीव ढॉंडियाल और आप देख रहे हैं प्रहार जनता से जुड़े वो मुद्दे जिन से सरकार, सिस्टम और समाज मुण लेता है उन लोगों पर एबीपी गंगा के इस विश्णिश कारिकरम के जरीए हम करते हैं प्रहार तो आईए सबसे पहले देखते हैं आज किन मुद्दों पर आप कर रहे हैं प्रहार मेरट में पलायन के मामले पर एडी जी मेरट फ्रेंज का बयान प्रहाद नगर में पलायन जैसा कोई मामला नहीं अपनी मर्जिस से कुछ लोगों ने बीचे अपने मकान बीचे पी पाश्वर में लगाया था प्रहाद नगर में लोगों के पलायन करने पर मजबूर होने क फिल्म आर्टिकल 15 के खिलाब रहमर समाज का प्रदर्शन जारी यूपी और उत्राखंड के कई शेरों में लोगों ने फिल्म के पोस्टर जला कर किया विरूत, फिल्म पर पतिबंद लगाने के मांग कर रहे प्रदर्शन कारे लगनों में इस स्वाश्टा के लिए नगर निगर ने शुरू की नई मोहिम नगर आयुक्त के हावास में लोगों को शौचाले का इस्तेमाल करने के लिए किया जाएगा एक अनौंसमेंट तो शुरूबात करते हैं अपने पहले प्रहार के पर्शमे उत्तर प्रदेश में खरीब एक साल के बाद एक बार फिर पलायन का जिन बाह निकला है पिछले बार कैराना के गलियों से ये मकान बिकाओ है कि तस्मीरे सामने आये थी और अब मेरट में ऐसे ही कुछ मामले सामने आये है मेरट के प्रलाद नगर में कुछ लोगों के पलाइन के खबरे आई हैं जहां पर कुछ लोगों ने अपने घरों के सामने मकाउन विकाओ है ये तख्तियां लटका रखी हैं मेरट रेंच के एडी जी प्रशांद कुपार ने खुद मौके पर जाकर मामले के परताल की जिसके बाद उन्होंने साफ किया कि प्रलाद नगर में पलाइन जैसा कोई मामला नहीं है और जो लोग अपने घर बेच रहे हैं उसकी वज़ा कोई विवाद नहीं है बलकि मकान मालिकों की अपनी मर्जी है लेकिन सानिय अपारशत का कहना है के लाके में होने वाले गुंडागर्दी और आसामार्जिक गत्विधियों की वज़ा से लोग यहां से अपने घर छोड़ कर जाने लगें लेकिन इस पूरे मामले पर राद नगर रहे लोगों के अगर बात करें तो जब उनसे बात की गई तो उनका भी कहना है कि लोगों को उनके मकान की अच्छी क्यमत मिल रहे है तो बड़ा सवाल यह है कि आखिर मेरट में पलायन का सच क्या है क्यों किसी के घर बेशने को धार्मिक रंग देने की कोशिशें की जा रहे हैं आप प्लैन्स का शब्द बार बार यूज ना करें कारवाई हो के रहे बाद तो पूरा मामला आपने जाना एक खास पैनल हमारे साथ जुड़ गया है खास पैनल से आपको मिल बात हूं हमारे साथ शाला मरे जुपार्टी जुड़े हैं इसके साथ साथ आगरा से मनुष कुमार हमारे साथ जुड़े हैं जो कि हिंदुबादी नेते हैं आपके बहुत बस वागयता और कानपुर से मुहमद सुलेमान हमारे साथ जुड़े हैं यह पता चली कि वह एक इलाका है जहां पर लोगों ने अच्छी कीमत लेकर अपने घर बेचे हैं और ये इतिफाक की बात हो सकती है या अच्छी कीमत की बात हो सकती है या आपसी सामनजस की बात हो सकती है कि जो घर जिनके थे वो हिंदू समाज से आते थे और जिनको उन्होंने बेचा है वो मुस्लिम समाज से आते हैं लेकिन अभी तक कोई ऐसा एक भी व्यक्ति नहीं मिल जिन्होंने ये कहा हो कि नहीं हमने मजबूरी में, दबाव में या किसी परिशानी की वज़े से अपना मकान बेचा है उनके शलम मनी जी ऐसा क्या हो गया था कि बीजेपी के पास्षट को ये कहना पड़ा कि ये लोग तो पलायन करने हैं क्योंकि इन यहां पर जो महिलाया है उनके साथ छेड़ चाड़ होती है यहां पर लूट मारी होती है उनको परिशान किया जाता है तो क्या ये धार्मिक रंग दिने की कोशिश नहीं की गई थी फिर क्या मेरी आवाज आपको मिल रहे है शलम मनी जी लगता है कुछ तकनीकी समस्या है उन तक मेरी आवाज पहुंच नहीं रही है खास पैनल हमारे साथ बना हुआ है उनके पास में मैं जाओंगा लेकिन उससे पहले अगर हम पूरे मामले को देखें मामला बेह समय दनशील है क्योंकि इससे पहले कैराना में भी कुछ इस तरह की तस्वीर आई थी शामली में से भी कुछ इस तरह की मामले सामने आये थे कांधला से इस तरह का मामला सामने आया था और अब मामला सामने आ है मेरट के प्राइलाद नगर से जहां घरों के बाहर लिखा हुआ ये मकान बिकाओ है और जब लोगों से पूछा गया तो लोग कह रहे हैं कि क्योंकि अच्छी खीमत मिल रही है बीजेपी के पाश्रत कर्ड कहते हैं कि नहीं मसला दूसरा है मसला धार्मिक रंग देने की कोशिश की गए है जो बहुत संक्यक समाज है उस पर उसको यहां प्रतारित करने का एक तरिके से काम किया है और यही पलाइन की मुख्या बना है जब एड़ी जी तक बात पहुंच रही तो एड़ी जी खुद जाते हैं मौके पर एड़ी जी जब मौके पर गए उन्होंने मौाइना किया देखा कि क्या स्थिति वहां पर है लोगों से पूछा तो ऐसा कुछ मामला ही सामनी नहीं आ गया है या दूसरा कोई उनका कारण है त्यारपी में आने का कारण है क्या वज़ा है तो हमारे साथ जो है खास मेहमान जुड़े हुए है लखनों में जाओं इसके साथ हमारे साथ मनुष कुमार जी भी इस वक्त जुड़े हुए हिंदुबादी नेता है और मुहम्मद सुलिमान हमारे साथ जुड़े है सबसे पहले मनुर्श कुमार जी मैं आपके पास आना चाहूंगा पाशत कहते हैं कि बड़ी समस्या हैं बड़ी परिशानिया है योगी की सरकार है क्या आपको लगता है कि योगी की सरकार में भी इस तरह की परिशानिया बहुत संख्यक समाज को जहलनी पड़ रही है पहले तो मैं आपको बधाई देता हूं कि आपके चैनल के माध्यम से ये विषय उठाया जा रहा है मेरट में मेरट का ये विषय है मेरट नहीं पूरे भारत का विषय है मैं आपको अगर विषय को थोड़ा सा समझाने का कोशिश करूँगा कि जब देश आजाद हो रहा था तो जिन्ना और नहरू ये दो पार्टीशन के दो हिस्सा बने नहरू भारत में रहे और जिन्ना पाकिस्तान में मुसल्मान पाकिस्तान में रहना चाहते थे और बहु संक्यक समाज जो हिंदू था माप केज़े का मैं आप रहतरा ज़ता हूंगा हिंदू नहीं भारत में आज सर्वी धर्मों के लोग रहना चाहते तो रहते हैं अज सर्वी धर्मों क्योंकि यह जो है का विसे अलग हटके है पर यह पलायन से जुड़ा हुआ है मेरत में बड़ी संक्या में लोग पलायन आसे नहीं करें किसी खास बज़े से पलायन हुआ है क्या आपको लगता है देखिये मुसल्मानों की एक रणीती है एक घर खरीदो बाकी घर पर कबजा करो यह मुसल्मानों की रणीती रही है एक घर बड़े अच्छे दामों में खरीदो एक घर खरीदने के बाद में बड़ी संक्या में हिंदूओं को वहाँ पलायन करना पड़ता है क्योंकि बेहन बेटियों को छोड़ा जाता है और ये केवल पलायन नहीं ये लेंड जेहाद का मुद्दा है क्योंकि बड़ी संक्या में हिंदूओं का पलायन माने घरों को छोड़ के जाना तो लेंड जेहाद है लब जेहाद के साथ इन्होंने लेंड जेहाद प्रारम किया है और वो लेंड जेहाद का अर्थ है के मेरट, कैराना, मुझफ़ नगर, बिजनौर, मुरादाबाद, अलीगर, बरेली, सहाजानपूर, आगरा यह बड़ी संक्या में यह सारे जो डिस्टिक्ड मैंने आपको, अरोप आपके बहुत गंभीर, आरोप को आपके अरोप को हलके में नहीं लिए जा सकता है क्योंकि एक विशिश समुदाय पर आपने बहुत गंभीर आरोप लगाएं, लेकिन उनका आधार क्या है मैं वो भी जानना चाहूँ क्योंकि ADG गए, उनको कुछ ने मिला, इसका जवाब लोगम आप से, लेकिन उससे पहले एक रियाक्शन मुहमद सुलिमान आपका, वो कह रहे हैं कि ये नीती रही है, ये रहा है आप मुस्लिम समुदाय का कि एक घर खरीतो और उसके बाद फिर पर उसको बढ़ाते रहाओ, दाइरा बढ़ाते जाओ, बाकी घर खाली कर भाओ. देखिए मानेवर को मैं जानता नहीं है लेकिन बड़ा प्सुर्स रहा कि इनको शाद यह पता नहीं है इनको कि आज से दो साल पहले आज से दो साल पहले शामली और मदफ़न नगर का मामला पलायन पर आया था और उसके बाद एडी जीपी ने जाज की बादा डी जीपी ने बादा रिपोर्ट भेजी मुक्खमंति ने पडल पर रका बैस हुई और यह मानना पड़ा कि ये बादा एक स्टंड था एक राजनेतिक स्टंड था लोगों ने अपने रोजगार के लिए शामली मदफ़न नगर से दूसरे श में कारोबार इच्छा कीमत अची नहीं मिलती थी तो जाकर कुछ लोग नुह में बस गए कुछ लोग गुरगाव में बस गए और उन्हें बाकादा बयान दिया हमारी जास्चिवित को कि हम अपने पिटर परशिंटी पेतर असर के लिए आए हैं और आज जो है आज जो है मेरट की पार मेरट के लियंट की लिए यहां तिया है आलवेश कौन दा प्रीजरvaluation यह इस तरह के जोकि जिए बद्री कर्ण की राजनीत की जा सकेhl की ऐ मातिख से दुर्विकर्ण साथ यह यह only करन तो किसल नहीं हु करते हैं रहे अ mais हीुरा गैदि जानते हैं नहीं केंदर में सरकार आपकी है लॉल पी सी ती एन जिला है केंदर में मसलमार आपकी है आप केबल एक डिस्टिक की बात मत करिये पूरे देश के अंदर कन्या कुंपारी करती किवे कि कर दिस मेरें प्रक्राइटे का प्रक्राइश मेरे एक पंडित अवर भर को खोड़ने प्रक्राइश मेरें लानेिगों की लेंड का अटार जेहद नहीं डिक घृत गया उखनणे स Counter Service नीफ से सत्व 활 गर देया तो क्या है तु ties अगर एक एक करने करेंगे अब करेंगे आप लोग यह संक्रमन फैला की यह नारे लगा कर इस दैस की राजनीत को प्रदूर्शित कर रहें हैं अगर बीज़ेपी पाश्रत की बयान को अगर माधार बनाते हैं पर सवाल पूछें तो सवाल यही उठेगा कि योगी सरकार में कौन परेशान कर रहा है भीया योगी सरकार में भी लोग परेशान हो रहे खास्तार पर वो वर्ग जिनका हितेशी मुक्यमंत्री को बाना जाता है आदेश कीजिए जाच कीजिए आप इस तरह के नारे इस तरह की बाते हैं हमें इसको समझने के लिए थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा जब देश आजाज हुआ था तो हिंदुस्तान में जो मुस्लिम भाईयों की आबादी थी वो 7-8 प्रतुषत के आसपास थी आज की तारीक में 19% के आसपास मुस्लिम आबादी हो चुकी है तो बहुत से ऐसे इलाखे हैं जहां पर भॉभॉलिक इस्तिती सामाजिक इस्तिती बड़ी है और मेरत में जो हो रहा है मैं आप दोनों से अपेल करूँगा गुजारिश करूँगा कि कृपिया कृपिया दूसरे लोगों को भी बॉलने दें आपके पास जब मैं आऊँगा तो आप अपनी बात को रखियेगा ऐसे चीखिए चिलाने से कहीं ना कहीं यह सहीं नहीं है यह एक डिसकॉशन के मरियादा के बेखलाफ है आप हमारे अथिति हैं इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा दोनों से कि आप शांती बनाए रखिये अपनी जब आपके पास मैं आऊँगा तो आप अपनी बात को रखिये गा शरफ मनिजी आप अपनी बात पूरी की अब बिलकुल मैं वही कह रहा था कि आजादी के वक्त भारत में जो मुस्लिम भाई थे उनकी आबादी साथ से आठ प्रतिशत के आसपास थी आज करीब करीब 19 प्रतिशत के आसपास पहुंच चुके है तो निश्ची तोर पे जिस तरह का विस्तार उनकी आबादी में हो बहुत सी जगों पर सामाजी को और वहां की भागले की सिप्षियां बद्ली है मेरट भी उससे अचुता नहीं है जो लोग यह कहते हैं कि कहराना और शामली ने इस तिद्धियां ऐसी नहीं थी तो यह मुझे लगता है कि कश्मीर के बारे में भी नहीं बानेंगे यह तो क कश्मीर के बारे में भी कहेंगे कि नहीं वहां जो कश्मीरी पंडिते वो बड़े भाईचारे के साथ अपना मकान छोड़ कर आ गया है तो अखिलेश जी की सरकार में चामली और कहराना में मुकीम काला जैसे गुंदे माफियां का राज पलता था वहां पे उनका राज चल करके बड़े नबसक हैं कि कश्मीर में आप जो महंगी कीमते लगा कर मकार रची कीमतों पर खरीद कर रहे हैं और आपके प्रॉट चलाएंगे तो आपके चिलाने से आपका जूट सब्सक्राइब नारे लगाना जाते हैं मौलाना साब आपके चिलाने से आपका जूट जो है सत्य बनी बदलेगा कश्मीरी पर्णितों को भी आप कहेंगे कि वह आपके शोड़े चले आए तो अपनी बात चुनिये पहले हैं तो वही तो मेरा सवाल है मेरा भी सवाल आप सुनिये मेरा सवाल ये कि प्रदेश में हैं मेरे योगी के सरकार है कि इंद्री में बी योगी की सरकार है तो वैसे में लोगों को किससे ड़र ड़ लग रहा है या फिर उस डर को हटा नहीं पा रहे हैं योगी सरकार करना पड़ा है तो कश्मीरी पड़ीतों को भी नहीं मानेगे कि उनको प्लान करना पड़ा है तीक और आज जैसे लोगी इस तरह के जिहाद के समर्थक हो सकते हैं यहां पर बैठ के शानती से भैस करनी है तो सुनिए वरना आप जैसे जो संक्रिट मांसिक्ता के लोग हैं वो कताई सच सविकार नहीं करते हैं मुझे क्यों मौला ना कह रहे हैं आप क्यों अप बर्दस्ति बिलकूशलम मरीजी मौला नहीं है वहां पर कोई कानून लोस्था के चलते मकाम देजकर जा रहा हो ऐसी इस तितिया नहीं है यह इस तितिया दो साल पहले अखलेज़ जी की स जफर नगर के दंगे हुए वहाँ पर बेहनों के साथ छिडखानी होती थी अब यहाँ जो मेरत की प्रलाद नगर की घटना है वह दूसरे तरह की घटना है यहाँ कि आप इसको कह रहे हैं कि धार्वी एक तरीके से दबाव है और दबाव के करण पलायन किया जार देवेंद सामको तो अपनी बात रखिएगा अराम से अराम से डिसकर्शन को आगे बढ़ाएंगे जी तरह की टिपनि की है अरे अरे सर आप चाहे शूल लिजिए यह बड़ा गंभीर भी से है कि बीजेपी के पारसद ने इस तरह के प्रश्न उठाए हैं आं वहां इस तरह के महाल ब सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास यह जगर ऐसा है तो फिर मेरट में इस तरह की घटनाएं जो हो रहिए यह बड़ा निंदनिये हैं दूसरी चीज मैं आप से एक बात और कहना चाहूंगा कि इस प्रदेश में अगर यह ऐसी चीज़े हैं तो इस प्रदेश में का मामला है इस पर चिंतन होना चाहिए जब सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास है तो इस तरह की कहानी नहीं घटनी चाहिए वाकि गंभीरता से इसको लिया जाना चाहिए बीजेपी के पारश्ट के अगर बात माने उनके अगर आरोपों को माने तो वो कह रहे हैं कि वहाँ पर पलायन किसी खास धर्म समुदाय के वज़र से प्रतारित करने के वज़र से उबाए एडी जी जाते हैं वो कुछ भी सच नहीं पाते हैं तो आप इस मसले को किस तरह के से देखने क्या वाकि धार्मिक एंगल दिया जा रहा है या धुरूवी करण की हाँ पर अधिकार दिया है लेकिन इस बात का बड़ा सवाल है कि क्या वज़े है कि उस इलाके में लोगों को ज्यादा कीमत मिल रही है और लोग मकान बेच रहे हैं क्यों अपने पुष्टाइनी मकानों से लोग बेधकल होना चाहते हैं इस पे ही सारी डिबेट अगर केंद्रित की जाए तो इस मसले की सारी समस्या पे हम रोशनी डाल सकेंगे और उत्तर प्रदेश में अभी तक जहां जहां ये बात सामने आ लोग की उस महाँ पर जमीन करीद रहे हैं या मकिन मकानों को करें नहीं हुआ कई साबित नहीं हुआ देखे वहाँ प्रहलाद नगर्स की जो समिती है वहाँ रेजिडेंट वेलफेर कमेटी है उसके मिस्टर चड़ा अध्यक्ष है और चड़ा साब ने कल ADG को बताया ADG को बताया प्रशांद कुमार को कि साब यहां पर अराजकता है बहनों बेटियों को निकलने में जाने में आने में दिकते हैं हम लोग परिशान है इसलिए यहां लोग मकान बेच के बाहर जाना चाहते है इसकी वज़े क्या है देखे हम मिस्रित आबादी में रहने की हमें चाहिए हमारा धर्म हमारा संविधान है और हमारा धर्म यह कहता हमारा संविधान है कि सभी धर्मों को बराबर का संवाल मिलना चाहिए चाहे हो ह circuits मुसल्मान हो लेकिन अगर कोई इलाका किसी दूसरे धर्म से सुरांडर है उसके चारों तर he धर्म के लोग हों और बीच में दूसरे धर्म के लोग रह रहे हों और उसमें बीच में जो धर्म के लोग रह रहे हैं वो अपने को सुरक्षित महसूस कर रहे हैं यह बात A.D.G.L.O. कितना भी छिपाएं डक्टर लक्ष्मी कांद बाजपेई वहां के पूर्व विधायक है भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके बयानात कलके हैं उन्होंने कहा है कि यहां अराजक्ता है अधिकारी कुछ काम नहीं कर रहे हैं और अराजक्ता की वज़े से लोग मकान बेचने को मजबूर हैं तो जो यह अराजक्ता है इस अराजक्ता की वज़े अच्छा द होने चाहिए यह हमारे सेकुलर ढाचे को चोट पहुचाने वाली बाद है किस आधार पर हमारे मकान की ज्यादा कीमत क्यों दी जा रही है मनो जी आपके पास मैं आना चाहूंगा प्रदेश में योगी सरकार है एडी जी ने सुनी है ना मिस्टर राजियू जी राजियू जी एडी जी ने आज ये भी कहा है इसाब वहाँ लोगों ने मकान बेचे हैं और दूसरे इलाखे बादा कीमत मिली हमने एडी जी का बयान भ जी लिया कि माल ले एक प्रदेश में तो योगी की सरकार है फिर वो क्यों आसुरक्षित वहाँ पर महसूस कर रहे हैं जंडा बरदार हैं जंडा बुलंद करके चलते हैं हिंदुत वकार और सरक्षन देने की बात करते हैं तो फिर उसके बाद भी वहाँपर लोगों में आ माजी के सामने अपील करें कि जन्मले आना शरीर में आपको एक जानकारी देता हूं कि दो हजार चार से दो हजार साथ तक विशंदू पर सद्गा संगठन मंतरी रहा वहां एक बैंक कलोनी है बैंक कलोनी में आसरवा अधिक माने मुसल्मानों ने घर खरीद लिये हैं और वो केबल दस साल के अंदर बैंक कलोनी बैंक में करमचारी रहते थे उन्होंने अपने लिए बनाई थी पर एक घर में मुसल्मान गुसा आज बैंक कलोनी खाली हो गई आज जो आपने विसे छिड़ा है कि योगी जी की सरकार केंदर में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है जब से सबका साथ और सबके विकास की बात आई है सबका विकास ये इसका आर्थ है सबका साथ इसका ये आर्थ है कि मुसल्मानों ने ये मन कर लिया है कि अब हम पर हादि संकंठनों से डर्ने वाले सो डर्ने वाले नहीं है। आज सर्वादि संक्या में भारत राष्ट है। अरे तो आप कर क्या रहे भाई मनोज कुमार जी आपने मुद्धा नहीं उठाया मनोज कुमार जी बैंक कालोनी आपने लेंड जहाद के कारण से आपने बैंक कालोनी खाली कर दी आज मुझफर नगर की घटना हुई एक हिंदू लड़की के साथ में मनोज कुमार जी ये मुद्ध तो फिर आपने उठाये नहीं ठीक है ये मुद्ध आपने उठाये नहीं बहुत अब पादेशी सई सभास आप से पूछना है कि तब तो मुद्ध आप अपनी आवाज बूलन कर देते हैं बेलाल एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे रुकना है ब्रेक के उस पार भी हमारी चर्चा जारी रहेगी इसके साथ इंडियन नाशनल लीग के रास्ट्री अध्यक्ष भी है करने जाता जिसमें आप ये बताईए गए की नहीं गए प्रशान्त जी गए तो अब विदान्दवा का सत्र श्रू होने वाला है इन से कहिए कि आपकी पार्टी सत्ता में है एडी जी पी की जाच रिपोर्ट अगर अगर पत्रगार हैं तो पत्रगारिकार Кा तरकाज में आखרाश यह है और डीजी पी उसको जो है गरे मंतराले को भेजें परदेश की सरकार सत्र बुलाने जा रही है जुलाई में रखे बहस करा है अगर किसी नहीं सा किया है प्रतारित किया है तो उसके खिलाब योगी सरकार द्या करतब भी है कि एक्शन ले लेकिन ये सारी बाते मनगलंत हैं य जन्ततों गत्वा ये निर्णाय आया ये जहां चाही कि जिन लोगों ने पलायन किया या गए वो रोजगार के आउसर की तलाश में गए मकान बेचने की बास सही कह रहे हैं आज बहुत से लोग ब्यापार करते हैं मकान बेचने का और फ्लैट्स बनाने का बहुमंजला मका बहुत से लोग हिंदू भी करते हैं मिसल्मान भी करते हैं और इस तरह के मामलों में तमाम कर्मचारी मेरट डिवलम्मेंट अथार्टी के कर्मचारी मेरट के पुलिस के कर्मचारी एक लिंटर में इतने हजार इतने लाग रुपए लेते हैं रिश्वत के चला सब बादार गर्म है योगी जी योगी है योगी माहप योगी पूरुश है उन्हों चाहिए अब मकस्ट पर सवाल क्यों ना उठे बीजेपी के पार्शत के क्योंकि एडिजी खुद रहे हैं अब आप लोग भले ना कहरो हैं उन्होंने बकादा बयान दिया है वो यह मान रहे है कि ऐसा क लान चलबाए वो कहरें कि ऐसा तुछ नहीं है उन्होंन मकस्ट में आपर सवाल खड़ा हो ठीक है मुम्मद सुलेन मार्ण आपके पास मैं फिराओंगा जी शलविके राजीव जी सबसे बड़ी बात इस बात को समझने के आउशकता है कि प्रहलाद नगर हो शिवजी नग हनुमान नगर जितने हैं वहीं पर जाके हिंदू आबादी से मुस्लिम आबादी में वहां पर चीज़ें बदल लाइए कोई मुस्लिम इलाका आपने देखेंगे कि जहां पर अचानक से अब ही अगर घटने लगे घरों की संख्या पर हिंब वहां जाक कि रागता है कि आपने बहुत वाजिब सवाल पूछा राजी जी बहुत बड़ा बहुत व्यापक एक समस्या है यह कि आबादी जिस तरह बढ़ी है और कुछ खास लोगों कि आबादी जैसे बढ़ी है मैं तो कोट कर रहा हूँ कि जब जब देश आजाद हुआ तो नौ प्रश्चत मुस्लिम भाई थे आज यहां पर 19 प्रिजदी मुस्लिम भाई हो गए है आप उसकी तुलना मगर हिंदू की अबादी बढ़ती हूँ देखेंगे तो बहुत कम बढ़ी है तो निशी तोर पे ज इस तरह की कोई घटना नहीं हुई है और प्रभावी कारवाई हुई चाहे गुंडे किसी वर्ग से आते हो अभी जो हो रहा है वो कई बार कीमतों को लेकर हो रहा है निश्ची तोर पर यह सब को सोचना पड़ेगा कि जो कीमतों की लालच में जिसमी वज़ा से बेच रहे देखे राजिव जी आज मेरट के बड़े अखबार में खबर है और खबर में प्रहलात नगर समित के अध्यक सुनील चड़ा का बयान चपा है उनका बयान है कि प्रहलात नगर अब रहने लायक नहीं है यहां रोजाना गुंडा गर्दी होती है जिसके चलते लोग घर बे क्या कहते हैं जिकारी कहते हैं ट्रैफिक की समस्या है छेड़ चाड़ फाइरिंग होने की बात कही गई है इसको देखते हुए प्रहलात नगर और इसलामाबाद के बीच में पुलिस पिकेट लगा दी गई है बात यह नहीं है टकराओ जगडा तनाओ यह बहुत स्वभाइब के अगर कहीं हिंदु इलाका है कोई मुसल्मान भाई वहां पे है तो अपने को सुरक्षित महसूस करें महफूज महसूस करें उसका परिवार जब वह घर से कहीं बाहर जाये तो उसका परिवार भी नडरे और वह आसानी से किसी भी हिंदू के घर पे जा सके और कोई भी हिंदू उस मुस्लिम भाई के घर जा सके लेकिन ऐसे ही जहां भी मुस्लिम समुदाए जाता है और कोई दो चार दस घर हिंदू है वहाँ पे तो हिंदूों के को भी उतने ही महफूज माहौल मिलना चाहिए यह हमारे समविदान का मक्सद वागे महफूज और दरसल में या दूसरे इसके पीछर के कारण है उन कारणों का कही ना कहीं पता चलना चाहिए क्योंकि राजनीती इस पर एक लंबे दौर से होती रहे है और आगे भी ना हो संजीदा मुस्लों पर चर्चा हो यही होना भी चैबरल हमारा अगला प्रहार जो की इन दिनों एक एगे फिल्म के लेकर है जो की बैंस सुर्कियों में तीन साल पहले एक बदायों कांड भूा था जिसमें दो भईनों की हत्तिया कर दी गई ती उस पर आधारित है इसी के विरूद में योपी और उत्राखंट के कई थिएटर्स और मॉल में प्रदाशन की तस् jeune सामने आई इसके अलावा यूपी की कानपूर, इसके साथ साथ अलीगर, प्रयागरा, आगरा, तमाम जगहों से विरूत की तस्मीरे सामने आए, विरूत प्रशन हुआ और ब्रहमर समाज का रूप ये है कि फिल्म में समाज की शवी को दोमिल किया गया है तो सवाल उड़ता है कि किया आखर फिल्म में ऐसा क्या है, जिसके बज़र से ब्रहमर समाज इस फिल्म का विरूत कर रहा है कि आगए फिल्म में कुछ ऐसा है, जिसके बज़र से इस पर प्रतिमंद की मांग उठ रहे हैं, खास पेले हमारे साथ बना हुआ है सबसे पहला सबाद मर Intro बिल्स क मार जी पानस कमार जी आपी से है सवाल ये है कि सवाल क्यों बैला उससे पहले तस्भीरों को हम दिखा देते हैं मैं आपके पास आऊंगा ये तस्भीरे कानपूर के प्रयागराज के अलेगर के अरजबार की कुछ तश्पीर हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं से थे तरभी कई जगहों से तस्वीर हैै प्रदर्शन की गई जगहों पर लोगों ने प्रदर्शन किया तो पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया है क्या वो अब sensor board बन गए हैं क्यों इस तरह का production और इस तरह के production उपर रूख क्यों नहीं लगा जाती जब sensor board फिल्म को पास कर देता है सवाल ये भी है तो ये production अलग-अलग हिस्सों से आज देखने को मिला है अब चर्चा में आगे बढ़ते हैं और मनुष जी आपके पास आना चाहूंगा सवाल आपसे क्या आखिर ऐसा आपको क्या लगता है फिल्म में जो जिसको लेकर आप लोग प्रदर्शन करें ऐसा क्या अपती जिनक आपको लगता है इस फिल्म में है कुछ राजीब जी देखिए सेंसर बोड जो है वो बिना तत्यों के आधार पर अपनी सहमती देता है और एक समाज या बहु संक्यक समाज हिंदू मैं इसमें ब्रहम्मण सब्द नहीं जोड़ूँगा कल पदमावती पर एक ऐसे ही जो घटना घटी थी पदमावती जोहर जो 16,000 रानियों के साथ जोहर करती है हिंदू समाज का सम्मान रखती है आज उस उस पदमावती को एक जूमर नाच पर उन्होंने जो है किस पिरकार से अपमानित किया पहली बात तो यह कि जब इसको लेकर करनी सेना में विरोध किया था तो उनका विरोध बात में पता चला कि फिल्म में तो ऐसा कुछ था ही ने पहले तो मेरा सवाल आपसे यह है क्या आपने फिल्म देखी है जो इसका विरोध कर रहा है मैंने भी वो फिल्म देखी है मैं आपको यह बताता हूँ सेंसर बोट जो है यह फिल्म मैंने नहीं देखी है पर किसी भी समाज की अगर व्यक्तिकत आहत होती है समाज को तो ऐसी फिल्म रिलीज नहीं करनी चाहिए जिससे समाज और देखी ही नहीं है तो किसाधार पर कह सकता है कि फिल्म में कुछ खराबी है जिससे ब्रहमर समाज की आहत पहुंची है और आज पूरा समाज जो है का प्रदर्शन कर रहा है तो फिर आपको लगता है कि इस तरह का विरोध प्रदर्शन जायज है देखिए राजीव जी मैं फिल्म तो देखी नहीं है मैंने नहीं देखा फिल्म यह कौन से फिल्म मैंने इसी फिल्म नहीं देखी है लेकिन यह जरूर कहूंगा कि फिल्म इंडश्ट्री को इस सब चीजों से थोड़ा सा सोचना चाहिए कि किसी भी धर्म जात या किसी भी च ताकि उनके फिल्म को एक्स्टाड़म मिले, उनके फिल्म चले, इस तरह की बवाल बढ़े, आपको देखने को तमाम जगहों को पूटा होगा, आपने ट्वेलर तो देखा होगा, क्या इसमें लगजा है कहीं पर भी प्रदर्शन करने लाए कि इस फिल्म में क्या आपने दे गारा आपने जाते हैं, पूटा राजीश देहें, इसके पहले भी कई बार ऐसा हुआ है कि सेंसर बॉर्ड ने किसी फिल्म को पास किया है कि कोई भी फिल्म और कोे इस से किसी किसी की भावनाय आध नहीं होनी चाहिए जिम्हदारी जो फिल्म कर डिरेक्टर होते हैं इनको यह जरूर देखना सेख़े हैं करो चाहिए मैं देवेंद्र लोगों की बहुत पपाइगी लेकिन जो रिवीस आ रहे हैं जो लोगों के बयान सुनवा रहे हैं, लोगों की बयान आ रहे हैं, वो केरें कि बहत्रें फिल्म है Salvador, समानता की अधिकार की फिल्म है और इस में ऐसा कुछ भी दिया है। नहीं देखिए एक तो किसी भी सिनेमा का, किसी भी कला का, किसी भी अच्छे कहानी का, किसी भी अच्छे राइट अप का, कोई बिरोध नहीं करना चाहिए, किसी भी धर्म का ब्यक्ति हो और जहां तक बात भावनाओं को आहत करने की है तो समाज की भी जिम्मेदारी है कि सभी वर्गों का ध्यान रखे किसी की भी भावनाओं को आहत न करे किसी को नीच न कहे किसी को दलित न कहे किसी को बुरा न कहे और सबको समान काम करने का और अच्छे से जीने का मौका मिले कराय जा रहा है दूसरी बात यह है कि बदायू कांड उत्तर प्रदेस में जब घटना घटी थी तो युवनों तक उस मामले पे चिंता जताई गई थी और इस कांड में उस जाती के लोग शामिल नहीं थे कहीं से भी जिस जाती को फिल्म में सामिल कर दिया गया है और कहा जा इसको बदायू कांड से बता दिया गया अब बदायू कांड में दो बहनों ने अपने उनकी पेड़ पे मरी हुई मिली थी कहा गया रेप करके उनको मार दिया गया एक बड़ा भारी मसला उचला था सपासरकार के जमाने में लेकिन मैं ऐसी धेर सारी चीजे हैं जहां ब्र ब्रामनों जो ब्रामनवाद के तहट कुछ जातियों को दबाया जाता है उनके साथ भेदभाव किया जाता है उसका लगातार इस समाज में बिरोध होता रहा और लंबे अर्से से बिरोध हो रहा है और आज से नहीं हो रहा हजारों साल से बिरोध हो रहा है लेकिन इसके बेदकर की जो मूल भावना जो समविधान के हमारी बात को सब्सक्राइब करते हैं जब उसके खलाब विरोध को उस भी भाव को मिठाने के लिए समानता का अधिकार क्या है कही न कहीं एक संदेश तो लोगों तक इसे बहुत अच्छा पहुंच रहा है कि भाया आपको लुक भाने वालोंने गेम किया है इसमें गेम किया है कास्ट कर बधायूंक्त से वाने जुब क्रचार करने के लिए ज़्यादा depression देखते हैं और medicine हुआ कोई फिल्म आजाए तो प्रदश्षन करते हैं अगर मुसलिम से जुड़ी फिल्म में हो तो फिर मुसलिम दर्म प्रदश्षन करता है जैसे कि हम ने प्रोड़ेस जानता है अब सेंसर बोर्ड ने क्लिरेस दे दिया है अगर सबस्ते हैं कि सेंसर बोर्ड गलत है उसके मेंबर्स जो है वो गलत है तो उसको रिव्यू के लिए बहिजना चाहिए सब्सक्राइब कर दिया उसकी ट्यार भी बढ़ा दी अब फिल्म लोग देखने के लिए तेजी से जाएंगे तो यह तो उनका काम कर दिया आपने फिल्म पोड़क्शन के डिरेक्टर का काम कर दिया आपने इस पर मैं एक उर्टू का एक शेयर पढ़ूँगा वाए नाकामी अटाए कार्मा जाता रहा कार्मा के दिन से इसासे जिया जाता रहा सही और गलत की तमीज करने का शोर बर गया वारा ठीक है तो हम कैसे समाज को, कैसे में वस्तागों चलाएंगे, अब हमारे परसुराम जबा, राजीव जी रिकार्ड करके रख लिजिएगा, कभी किसी फिल्म में काम आएगा, सुलेमान साथ का बयान, जी, शलब मरी जी, मैं आपके पास, मैं शलब मरी जी से एक प्रतिक लिया, जी, राजीव जी, मैं तो सुलेमान साथ की बात पर इतना कहूँगा, कि डिनमार्क के किसी एक अंजान से अकबार में छोटा सा काटून छपा, और लखनओ की सड़के खून से लाल कर दी गई, मात्मा बुद्ध की मूरती तोड़ दी गई, जैन, भगवान जैन की मूरती काटून पर और सुलेमान साथ का जो तबका था, उनको नेत्रित तो कर रहा था, काटून से अकबार में छपा, और लखनओ की सड़के खून से लाल कर दी, तो ऐसे अंदोरन को ये जायज चाहराते हैं सुलेमान साथ, और आज एक समाज अगर अपने अंदोरन को ये आवा काटून की सड़के खून से लाल कर देते हैं ये लो, मात्मा बुद्र की बूर्तियां तोड़ देते हैं, बगवान जैन की बूर्तियां तोड़ देते हैं, और ये बैठ के दूसरों को ग्यान देते हैं कि भी आप बड़े शहिजू हो जाईए, ठीक है सुलेमान जी अब अब काला हुए, प्रतिक स्वाइश जैसरों हो अपको, आप अपने सब्सक्रा को धेते हैं, जी सब्सक्रा पतीं गई हैं, ऑसे हाट के उसनवान है हूं। हमको तो पूरा विश्वास है, आपको विश्वास नहीं है, तभी आपके मुख्यमंत्री और आपके प्रदार मंत्री कह रहे हैं, आपको ऐसा लगता है कि आपके विरोग के बावजूद अगर भारत में भाजपा की सरकार बन गई है, तो आपके पेट में दद क्यों होता हम समझते है इस बात को, लिकिन आपकी यो भाशा है वो गयर लोग तांतरी कहें, क्योंकि आपके आपके मुंकि मुंकि अपर्दार मंत्री की सर्कार के बावजूद योग होगए बहुचे को आपके, आपके यह साथ आप बैटके ग्यान दे रहेंगी विरोध मत करिए अरे साथ किसी को तकलीफ होगी तो विरोध करेगा आपको काये तकलीफ हो रही है देन्वार के कार्टून पर आप जो यहां पर कतले आप करवा रहे हैं यहां पर खून बहवा रहे हैं लगनाओं में देन्वार का डी भी हैं अगर क्क दी जांते होगी और जो समाज विरोध कर रहा है उसको आप गियान बाचने बटके आपके प्रधान मंतरी आप लितर में रहते ही रहते हैं पीन दें हाटे हैं अग। बैदाफे मेरे लिए मैंग Vienna भूलत मनुख गा onu properly either we da indiaan फ्र मार छीक है मेरे सवाल है मनोग जी मेरे सवाल आप से यह है आप झेना नदा तो बुलन्द करते हैं हिंदोत विस होगा अभी आप कहह रहे हैं कि ओ 리ाव है यह है कि तब हmost रहा है कि व् Aurad किया जा रहा है तब आप काहते हैं जब कश्मीर ना विल रड़ रहे थे हो हम केरल को पेंड़ करते हैं वरण व्यवस्ता लागू की जाए, तो देश महान होगा, देश समका साथी समका विश्कास की बात होगी, देश के अंदर जब तक जाती बाद रहेगा, जब तक छेत्र बाद रहेगा, जब तक प्रांत बाद रहेगा, जब तक भासा बाद रहेगा, जब तक भारत एक नहीं वही उसका मौलिक अधिकार बना चाहिए। देखिए लुक तंत्रिक विवस्था में इस तरह की बात तहीं होनी चाहिए। वही बीवी 25 बच्चे की बाता समस्ते हैं। कि एक डिरेक्टर, एक आक्टर और उसके पीछे जो बड़ी टीम होती है वो बड़ी मेहनत से फिल्म को बनाती है। उसके बाद एक सरकारी बकाइद प्रक्रिया है कि सेंसर बोर्ट चेक करता है कि क्या ये हमारे देश के किसी विशिश समुदायक के हितों को तो आहित नहीं करता है। उनको ठेस तो नहीं पहुंच आता है। इसके साथ साथ हमाम दूसरे पैरामीटर्स होते हैं। उन पैरामीटर्स पर फिल्म को चेक किया जाता है। उसके बाद उसको पास किया जाता है। लेकिन उसके बाद फिरिस्ताकर प्रदर्शन जब किसी ने फिल्म देखी ना हो त जब फिल्म सेंसर बोर्ट से पास हो गई तो वो उस फिल्म को चलाए सही तरीके से चलाए मैं आल आज के प्रहार में फिलाल के इतना है